नमस्ते दोस्तों मैं आसा हूँ और मैं आपका स्वागत करती हूँ हमारे आसास Mindful Living YouTube चैनल पर मैं आप सभी को धन्यबाद देना चाहती हूँ कि आपने हमारे चैनल के वीडियो को देखा आपका समर्थन हमारे लिए बहुत महत्तुपूर है अपना सहयोग ऐसे ही बनाए रखिएगा अब बढ़ते हैं आज के विशाई की ओर हेलो दोस्तों आप सभी का आसास Mindful Living चैनल पर स्वागत है अगर आप इस चैनल पर नए है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा आज हम बात करने जा रहे हैं चिरायता के फायदे के बारे में चिरायता जिसे स्वर्टिया चिरायता के नाम से भी जाना जाता है भारत नेपाल भुटान और तिबबत के समसी तोसड हिमालई छेत्रों का मूल निवासी एक जड़ी वूटी वाला पोधा है हितियासिक रूप से चिरायता ने अपने और सदिय गुडों के लिए पारंपरिक आईरुवेदिक और तिबबती चिकिस्चा प्रडालियों में एक महत तुपूड़ इस्थान रखा है इसके कड़वे स्वाद और कथित कित्सिय प्रभावों के कारण इसका उपयोग सदियों से भिविन बिमारियों के इलाज के लिए किया जाता रहा है आईरुवेद में चिरायता को त्रिदोस नासक जड़ी वूटी के रूप में वरगी कृत किया गया है जिसका आर्थ है कि यह तीनों दोसों बाद, पित और कप को संतुलित करता है इसके पारंपरिक उपयोगों में बुखार, पाचन संबंदी समस्याएं त्वचारोग, स्वसन संबंदी समस्याएं और एक समान स्वास्त टानिक के रूप में इलाज सामिल है इसके अतरीक चिरायता को इसके संभावित, उजन रोधी, जवर नासक और एंटी ऑक्सिडेंट गुडो के लिए खोजा गया है समय के साथ बैग्यानी कनुसंदान ने इन में से कुछ पारंपरिक उपयोगी की पुष्टी की है और चिरायता के संभावित स्वासलावों पर प्रकास डाला है आज इसका उपयोग विबीन हरवल फार्मूलेशन में किया जा रहा है और इसकी चिकित से ये छमता के लिए आधुनिक हरवल, चिकिस्ता और बैग्यानी कनुसंदान में समानत्या फ्राप्ट हो रही है सूजन रोधी प्रभाव इसका उपयोग पारंपरिक रूप से सरीर में सूजन को कम करने के लिए किया जाता है जो गटिया और सूजन आंत्र रोगों जैसी सूजन सम्बंदी तिस्तियों के लक्षडों को कम करने में मदद कर सकता है बुखार कम करना चिरायता अपने जोरनासक गुड़ों के लिए जाना जाता है जिसका अरता है कि यह बुखार को कम करने में मदद कर सकता है इसका उपयोग पारंपरिक रूप से विबिन बिमारियों से जुड़े बुखार के प्रवंदन के लिए किया जाता रहा है पाचन स्वास्त, माना जाता है कि चिरायता पाचक रसों और एंजाइमों के स्राव को उत्तेजित करके पाचन में सहायता करता है यहापा सूजन और कब्ज जैसी पाचन समस्याओं को कम करने में मदद कर सकता है प्रतिरक्षा प्रडाली का समर्थन, कुछ दिनों से पता चलता है कि चिरायता में इम्मीनो माडुलेटरी प्रभाव हो सकता है जिसका आर्थाई कि यह प्रतिरक्षा प्रडाली को बिन्यमित करने में मदद कर सकता है संभावित रूप से संक्रमड और बिमारियों से लड़ने की छमता को बढ़ा सकता है लीवर स्वास्थ चिरैता का उपयोग पारंपरिक रूप से लीवर के कार्य में सायता करने और लीवर विसहरण को बढ़ावा देने के लिए किया जाता रहा है यह लीवर को विसाक्त पदार्थों और मुक्त कड़ों से होने वाले नुकसान से बचाने में मदद कर सकता है तवचा का स्वास्ट, अपने सुजन रोधी और एंटी आक्सिडेंट, गुडों के कारड, चिरायता मुहा से एकजिमा और सुराइसिस जैसी विबिन तवचा इस्तितियों में सुधार करने में मदद कर सकता है इसके संभावित लाबों के लिए इसका उपयोग पारंपरीक तवचा देकबाल फार्मूलेशन में भी किया जाता है स्वसन स्वास्त, माना जाता है कि चिरायता में कफ निशारक गुड होते हैं जो इसे स्वसन औरोद और खासी सेराहत दिलाने में उपयोगी बनाता है या सूजन वाले वाई उमार को सांथ करने में भी मदद कर सकता है गाड़ु रोधी गतिविदी कुछ सोच से पता चलता है कि चिरायता के अर्क में रोगाड़ु रोधी घुड प्रतरसित होते हैं जो बैक्टिरिया, वायरस और कवक के विकास को रोकने में मदद कर सकते हैं इस प्रकार समग्र स्वास्त और प्रतिरक्चा कार्य में योगदान करते हैं अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस पर कमेंट्स लाइक, सेयर कीजिए चैनल के सपोर्ट के लिए और दिये गए बेल आइकन को फ्रेस करिए जा करता कि आपको नई अपडेट और नोटिफिकेशन मिलती रहे धन्यवाद